प्रोनेसिस इंवेस्टर एकाडमी के इस ब्रैंड न्यू वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ टॉप लार्ज कैप फंड्स के बारे में लास्ट वन यर का अगर आप रिस्पेक्टिव बेंचमार के मुकाबले लार्ज कैप, मिट कैप और स्मॉल कैप के कुटी फंड्स का अगर रिटर्न्स चेक करेंगे तो आपको मिट कैप और स्मॉल कैप में काफी सारे कुटी फंड्स मिल जाएंगे जो कि अपने बेंचमार क वो recent times में beat कर पा रहे हैं, last one year का अगर आप performance देखेंगे, उसमें भी कुछ funds ऐसे हैं, जो कि benchmark से काफी ज़्यादा returns generate कर रहे हैं, अभी जिस तरह के market conditions हैं, उस समें काफी सारे experts का अगर आप views सुरेंगे, तो आपको सुनने क्यों मिलेगा कि large cap के जो stocks हैं, relatively better placed है, mid cap और small cap के म तो forward पी या फिर trailing पी कुछ भी आप चेक कर लें, दोनों ही parameters पे large cap के जो stocks हैं, उनका valuation या तो reasonable है, या फिर slightly overvalued है, जबकि mid cap और small cap के stocks overvalued zone में हैं, तो valuation wise, yes, large cap के stocks better placed है, यह हुआ number one, number second, last two years, three years में अगर आप performance देखेंगे large caps का तो नहीं आया है, recent times में भी performance नहीं आया है, यहाँ पे अगर आप इसी साल 2023 में 50-50 का returns देंगे हैं, तो about 12% का return है, जबकि mid cap और small cap का अगर आप returns देखेंगे, तो almost 40-45% के आस-पास returns आया है, तो यह जो return का difference है, वो बहुत जादा है, of course going ahead यह narrow down होगा, इतना बड़ा gap आने वाले समय में हम expect नहीं कर सकते हैं, number third, FIIs, FIIs फिर से इंडिया में अपना investment start कर चुके हैं, तो FIIs का जब पैसा आएगा, वो बड़ा पैसा आता है, तो ज़्यादा तर liquidity large cap के stocks में होता है, तो ज़्यादा तर पैसा large cap में जाएगा, थोड़ा बहुत mid cap में जाएगा और small cap में काफी कम जाएगा, क्योंकि FIIs का, तो उसके कारण भी large cap में आप तेजी expect कर सकते हैं आने वाले महीनों में, तो overall large cap के ज़्यादा तर funds अपने benchmark को बीट तो कर पा रहे हैं last one year में, लेकिन हाँ अगर आप benchmark का returns देखेंगे, large cap, mid cap, small cap, तो mid cap और small cap के मुकाबले large cap के benchmark का return काफी कम आया है, लेकिन आने वाले समय में ऐसा लगता है कि ये mostly change होगा, large cap के stocks का performance relatively improve होगा, नो हम जान लेते हैं कुछ top actively managed large cap equity funds के बारे में, large cap equity mutual fund category में currently 30 funds ऐसे हैं जिन्होंने अपना one year complete कर लिया है, उन सारे 30 fund का detail आप यहाँ पे check कर सकते हैं, उनका IUM यहाँ पे है, उसके साथी इनके direct plan का returns one year, three year, five year और ten year चेक कर सकते हैं और साथी benchmark का returns भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे out of these 30 funds सबसे पहले हम वैसे funds को अपने finalist से remove करेंगे, जो कि relatively नए funds हैं, जिन्होंने अभी तक three years भी complete नहीं किया है, साथी वैसे funds, जिनका even बहुत छोटा है, that is 500 करोर से भी कम है, यहाँ पे मैं एक clear क रहे हैं, यहाँ पे performance के basis पे remove नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ इसलिए हटा रहे हैं, क्योंकि या तो नए है या काफी छोटे हैं, तो जब कोई fund नया होता है, तो वहाँ पे of course हमारे पास sufficient details नहीं होते हैं, जिससे कि हम उस fund को अच्छी तरह से study कर सकें, तो यहाँ पे मैंने हाइलाइट किया हुआ है, जिन funds को हम remove करेंगे, यहाँ पे मैं यह भी clear कर दूँ कि अगर आप performance देखेंगे in funds का last one year का, तो देखें, परफॉमेंस ज्यादातर funds का बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने green में किया हुआ है last one year का return, इसमें से ज्यादातर funds ने अपने benchmark को beat किया तो देखें, अगर कोई ऐसा investor है, जो कि fund में invest कर चुका है, तो आपे of course अगर किसी ने fund में invest किया है, तो उसे continue करना चाहिए, अगर एक साल में थोड़ा under performance भी आता है, तो उसके कारण fund से नहीं निकलना चाहिए, नया fund है, इसका यह मतलब तो नहीं है कि बुरा fund है, हो सकत ज्यादा preference देते हैं, तो सबसे पहले performance के लिए, performance चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन जो funds का हम benchmark के मुकाबले return चेक करेंगे, तो अगर कोई fund ऐसा है, जो कि benchmark को comfortably beat कर रहा है, जादा तर horizons में, तब तो वो fund अच्छा माना जाएगा, consistent performer है, तो यहाँ पे द देखें, last one year का return, आपको बहुत काम funds मिलेंगे, जो कि benchmark को beat नहीं कर पा रहा है, सिर्फ three funds है last one year में, अगर out of these 22 funds में आप देखें, access blue chip beat नहीं कर पा रहा है, LICMF beat नहीं कर पा रहा है, और UTI large cap beat नहीं कर पा रहा है, उसमें से UTI large cap का तो बिल्कुल आसपास ही return है benchmark के, ज् access blue chip fund का वेगर आप performance देखें, last one year का, तो पहले बहुत जादा under performance आ रहा था, तो ये under performance अब कम हो रहा है, 12% के आसपास का return है, और benchmark का 15% के आसपास का return है, बढ़ हाँ, अभी भी under performance तो है, last one year, three year, five year, तीनों में ये benchmark से कम return दे रहा है, तो इस सारे funds को मैंने highlight किया हुआ है जिने हम final list से remove करेंगे, यहाँ पर आप ये ध्यान में रखें कि कुछ funds को हम final list से यहाँ पर remove कर रहे हैं, इसका यह बिल्कुल भी मतलब नहीं है, कि हो fund बिल्कुल खराब है, देखें एक तो हमें कुछ top funds select करना है, तो of course, in funds से ज़्यादा अच्छे funds available है, इसलिए in funds को हम निकाल रहे हैं यहाँ से, वो सारे funds एक जैसे नहीं है, अगर कोई fund benchmark के आसपा से return generate कर रहा है, तो ideally वो ऐसे funds के साथ बने रहाना चाहिए, थोड़ा बहुत अगर under performance है, तो उसके कारण immediately हमें किसी भी fund से नहीं निकलना चाहिए, थोड़ा और समय उस तरह के fund को देना चाह पेल के हमारे 14 funds, इन funds का अगर आप performance देखेंगे, तो ज़्यादा तर horizons में अपने benchmark को beat कर पा रहे हैं, इन में से कोई भी एक fund भी आपको ऐसा नहीं मिलेगा, जो कि last one year में अपने benchmark से come return rate कर रहा है, सारे funds ने at least last one year में तो benchmark को beat किया ही है, साथी ज़्यादा तर horizons में अप अपने benchmark को beat किया है, अब हमें top funds select करना है, तो यहाँ पर देखिए सारे funds अच्छे हैं, किसी के portfolio में हैं तो concern नहीं होना चाहिए, सारे funds, all 14, लेकिना हमें top funds select करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए देखेंगे कि इन में से top funds कौन से हैं, जो कि ज़्यादा return generate कर रहे है, relatively, तो उसके लिए हमने क्या किया है, कि different horizons में like one year, three year, five year, ten year में, जो top five, six के funds है, उसे मैंने green color से highlight किया है, तो अगर आप उस तरह से इनका performance देखेंगे, तो कुछ funds को यहाँ पे मैंने highlight किया है, जिसे हम final list में include करेंगे, यहाँ पे देखिए, निपन last cap देख performance अच्छा है, और उसी तरह से HDFC का अगर आप देखें, तो last, first two horizons में, one year, three year में performance बहुत अच्छा है, ICI से अपरू का देखें, all four horizons में performance काफी अच्छा है, कोटक का last two horizons में performance अच्छा है, तो यहाँ पे देखें, मेरे asset large cap और SBI blue chip fund का अगर आप performance देखेंगे, तो relatively थोड़ा down performance है, जो दूसरे green colors जो हमने highlight किये हैं, लेकिन दोनों funds का even बहुत बड़ा है, past में बहुत अच्छा performance दिया हुआ है इन दोनों funds को, इसी लिए इन दोन funds का performance कैसा चल रहा है, यहाँ पर आप इन funds का risk and return parameters चेक कर सकते हैं across three year and five year horizon, यहाँ आपको clearly पता चल जाएगा कि long term और short term में क्या हो रहा है, तो देखें, short term में तो सारे ही funds का performance ठीक था, हमने देखा था one year में, सारे funds अपने benchmark को beat कर पा रहा है, लेकिन three year horizon में अगर आप द देखेंगे, तो देखें, इनका sharp ratio alpha आप देखें, sharp ratio देखें, सारे ही funds का अच्छा है, किसी का बुरा नहीं बोलेंगे, क्योंकि one के आसपास है या फिर one से ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर Nippon India, ICIC approved और HDFC का sharp ratio काफी ज़्यादा अच्छा है three year horizon में, alpha भी अगर आप दे alpha नहीं है, five year horizon अगर आप देखें, तो यहाँ पे Kendra Rubico का alpha बहुत अच्छा है, और बड़ोधा BNP परिवास का alpha भी बहुत अच्छा है, जबकि SBI blue chip, Miray S8 और HDFC का one से भी कम alpha है, so out of these funds अगर tough fund select करना हो, तो यहाँ पे देखें, ICIC approved blue chip fund बहुत अच्छा fund है, क्योंकि इनक standard deviation और beta भी देखें, तो कम है, तो risk भी relatively कम है, और three year और five year दोनों में ही इनका performance अच्छा है, three year में तो बहुत अच्छा है, उसी तरह से Nippon India large gap fund का भी performance बहुत अच्छा है, खासका three year में बहुत अच्छा performance है, लेकिन हाँ Nippon में अगर आप standard deviation और beta देखें, तो थोड़ा ज्यादा है, मतलब कि relatively ये fund थोड़ा ज्यादा risk लेता है, उसी तरह से kotak blue chip को देखें, तो इनका performance भी relatively ठीक है, like alpha अगर आप देखें, तो three year, five year में alpha generate कर पा रहा है, उसके बाद बड़ोधा BNP परिवास का ये performance ठीक माना जाएगा, one percent, one, one के आसपास का alpha है, three years में, और five year में भी 2.6 के आसपास का alpha है, HDFC का ये totally agree three year में performance बहुत अच्छा है, क्योंकि last one two years में value investing के जो stocks अच्छा करें, इनका performance बहुत अच्छा है, लिए five year में अगर आप performance देखें, तो अच्छा नहीं है, अगर आप standard division और beta देखें, तो इस fund का भी थोड़ा जादा है, और मिरे इसे large cap का अगर आप देखें, तो three year, five year में performance नहीं आया है, जबकि एक समय था जब ये fund बहुत अच्छा performance दिया करता था, last one year में performance इंप्रूब भी हुआ है, लेकिन आभी भी performance कोई बहुत जादा अच्छा नहीं रहा है, और साथी SBI, Blue Chief Fund और Kenra Rubico Equity Fund का भी जीस तरह का performance य ज्यादा investment कर रहे हैं, तो large cap के funds है, large cap के जो equity mutual funds होते हैं, उन्हें अपने total asset का at least 80% large cap के stocks में invest करना होता है, rest जो 20% है, वो large cap, mid cap, small cap कहीं भी invest कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखें, सारे funds ने 80% से ज्यादा का allocation large cap में किया हुआ है, और relatively अगर आप देखें, तो HDFC top 100 fund का 92% large cap में investment है, सबसे ज्यादा, mid cap को अगर आप देखें, तो Nippon, Kotak, SBI और मिरे का mid cap के stocks में relatively ज्यादा exposure है, और small cap अगर आप देखें, तो Nippon, India और बडोधा का small cap के stocks में relatively ज्यादा exposure है, यहाँ पर देखें इंटरेस्टिंग यह है, कि यह market cap का allocation है, उस पर returns depend नहीं कर रहा है, ऐसा नहीं कि एक तरह का market cap जिनका है, उनका return ज्यादा आ रहा है, दूसरे तरीके का market cap और returns कम आ रहा है, देखें, अभी सबसे ज्यादा last one year में इन funds में return किसका है, Nippon, India का, 24% से भी ज्यादा का return है, और यहाँ पे known है, mid cap, small cap दोनों में अच्छा exposure लिया है, relatively, जबकि HDFC top of 100 को देखे, यह second number पे है, performance wise, almost 23% के आसपास का return है, जबकि यहाँ पे mid cap में भी कम exposure है, small cap में तो है ही नहीं, और large cap में बहुत बड़ा exposure है, तो ऐसा नहीं कि एक particular market cap के stocks का यह performance ज्यादा अच्छा चल रहा है, Nippon ने अच्छा mix-up किया हुआ है, जो भी limitations के अंदर रहकर, और HDFC ने तो almost पूरा ही large cap पे invest किया हुआ है, यहाँ पे आप इन funds का कुछ और details चेक कर सकते हैं, mostly investment style आपको यहाँ से पता चलेगा, तो देखे, सबसे पहले अगर आप expense ratio देखें, तो कुछ funds का expense ratio ज्यादा है, कुछ funds का 1 से भी ज्यादा है, ICICI या फिर HDFC का 1 से भी ज्य direct plan का जो की ज्यादा है, annual turnover देखेंगे तो ज्यादा नहीं है इन funds का, Nippon, India और बड़ोधा का थोड़ा ज्यादा है, और बाकियों का तो annual turnover काफी कम है, portfolio price to earning interesting है, यहाँ पे देखे, portfolio price to earning, SBI blue chip fund का बहुत ज्यादा है, 27 से भी ज्यादा, मतलब कि ये growth stocks में ज्यादा investment कर रह है, ICICI proof का भी relatively कम है, market के मुकाबल अगर आप देखेंगे, तो सिर्फ 20.49 है, इनका भी P ratio relatively कम है, जबकि Nippon, India का जो P ratio है, वो market के आसपास ही है, क्योंकि large cap का अगर आप price to earning ratio देखेंगे, तो 22.5 के आसपास ही चल रहा है, यहाँ पे top 3 funds का stock portfolio चेक कर सकते हैं, तो large cap के funds है तो इसलिए large cap के stocks ही आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा, अगर अब PSU अगर आप देखें, इनके portfolio में, तो Nippon में अगर आप top के stocks देखें, तो आपको SBI में अच्छा खासा exposure लिया गया है, NTPC में exposure लिया गया है, HDFC top 100, तो of course value investing के लिए जाना जाता है, तो यहाँ पे बहु आपको NTPC मिलेगा, और नीचे का portfolio अगर आप चेक करेंगे, तो वहाँ पे ONGC और भारत petroleum में भी अच्छा exposure लिया गया है, काफी सारे ऐसे investors हैं, जिनको लगता है कि large cap का equity mutual fund है, वहाँ पे risk नहीं है, तो यह बिल्कुल सही नहीं है, देखें, large cap हो, mid cap हो, small cap हो, अगर वो equity है, तो सभी जगा risk है, हाँ, relatively अगर आप देखें, तो mid cap और small cap के मुकाबले, large cap के stock थोड़ा तम risk होते हैं, क्योंकि यह बड़ी companies होती है, जबकि mid cap और small cap की companies छोटी होती है, तो वहाँ पे risk जादा होता है, लेकिन हमेशा यह मान के चलें, कि large cap के equity funds भी risky होते हैं, अगर आप ज़्यादा risk ले सकते हैं, आपका investment horizon 5 years या उससे ज़्यादा है, तब ही आप इस तरह के funds को consider करें, so that's it in this video, अगर आपका को investment related query है, तो every Saturday साम को 7.30 to 8.30 pm में YouTube पे live आता हूँ, कल Saturday, कल भी मैं live आऊंगा, तो आपका कोई भी investment related query है, और अगर आप Ronasis Investor Academy YouTube चैनल के subscriber है, तो आप अपना query वहाँ पर पोच सकते हैं, thanks a lot for watching.